वन प्लस 7 प्रो एंडूइड पाई फॉर रेड्मी नोट 7 प्रो हाई फ्रेंड सिराज शेर फॉर्म टेक्नोबस.net जैसे कि आप देखे बारे होंगे आपके स्क्रीन के आप पर यहां पर लिखाया वन प्लस 7 प्रो एंडूइड वैशन और यह है रेड्मी नोट 7 प्रो आज आपके इस वीडियों में बताऊंगा क्या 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 फीटर से आपको इसके अंतर देखने हैं कैसे आपने इसको इंस्टॉल करना है और क्या क्या बग्स आप इसके अंतर देख पा रहे है स्टैंट पे लिए तो यह रिखी डिवाइस नेम वन प्लस 7 प्रो एंडूइड व बीफिर देखने को भिलता है आपको इसके अंदर जो है वाल बेपर कंदर काफी सारे जो है लाइव वाल बेपर्स मिलते हैं आपको इसको अप्लाइए के दीज़िए थोड़ी दिर में वह अप्लाइए हो जाएगा और कुछ इस तरीका लाइव वाल पर आपको अपने स्कीन के पर देखने को मिलेगा क्यों टॉग टॉगल से आपको इस तरीके देखने को मिलते हैं जिसके अंदर आपको वाइफाइ मोबाइल डेटा ब्लूटूथ फ्लेशलाइट और रोटेट बैटरी सेवर एर्पीन मोड नाइट मोड लोकेशन बगेरा सारी चाहिए मिल जाते हैं सारी आपको यहां पर देखने को मिल जाते हैं आप होम स्क्रीन पर टैप करेंगे आपको तीन ओप्शन देखते हैं वाल पेपर से विजट सेंड होम सेटिंग सोम सेटिंस में आपको एक्स्टा ओप्शन देखने को मिलते हैं जहां पर आप आप आइकन पैक को यूज साइ शियल Aufgabe के अंक आप यहां देखने को मिलती है जो कुछ इस तरीक को देखने को सकते हैं इसका है है इसका मताँब नकिभ बुलाइभ नव… पॉजशन को चींच कर साने आप काफे काफ़ी टूल मिल जाते हैं जैसे चैल्कुलेटर सफी न्यू टैमर और पार्किंग पे आप यहां पे अपना इजली सेट अप करते हैं एप रॉट जो है आपको कुछ ऐसा देखने को मिलता है इसके लिए काम कर रहा है वन प्लस सेवन प्रो का सब सची बात किया है कि मैंनूल के तुरू मैं आपको चेक रहे ता हूं इसके लिए इनियाबल है दैट मिन्स कि आ अब हाइट करना चाहते हैं यह हाइड हो जाएगा आपको यह आपके आप डॉर में देखने को नहीं मिलेगा आपको उपन करना है तो आप जो को वापीस अपने एक्ट प्रेस होता है उसमीं जाएंगे और वहां से जाके उस एप्लिकेशन को ओपन कर पाएंगे वोल्ट क पर देख पार होंगे वोल्ट का आइकन आपको देखने को मिल रहा है साथ पर साथ वाइप और नेटवर्क के आइकन भी पॉफेक्टली आप देख पारे हैं सबस्क्राइब क्यामरा दिखा जाता हूं आपको कुछ इस तरीकों मिलता है फोटो सुएर आप कैप्चिर कर प आप अपना कुछ भी नाम बे एड कर सकते हैं जो भी आपके इसमें आपके फोट के नीचे एड हो जागा जैसे कि देख पारे होंगे शॉट और वनप्लस के नीचे बाई राजेश भी आपको देखने को मिल रहा है तो यह सारी फीचर सा आपको इसके अंदर मिल जाते हैं जिसाए आप फिंगर पडूब जब अपके स्क्रीन बलेक है आप फिंगर पो यूज नहीं कर पाएंगे यह विकी जब तक काम नहीं करता है फेस अंलॉक इसमें काम नहीं कर रहा है मेंगी अब बंगी है क्याम आने वाली जो प्र्ट हो उ INTB चुऱ् कर पाये अभी तो इ आप डिस्प्ले में जाएंगे आपको तर श्लीप मोड नाइट मोड रीडिंग मोड देहने को मिल जाता है साथ आपको रिजुलेशन को भी ऑप्षिन मिल जाता है वीडियो एंसर अप्षिन दिस्प्लेश में काम नहीं कर रहा है क्योंकि आपका अड्मी नोट 7 प्रोजर अ चाहिए कि आपको मैं मुझो है ठीक तरी किसे में शोग कर सकूँ आप इसके अंदर काफे से एसंट कर रहे हैं आप रेडियूस करना रहते हैं तो रेट को सिलेट किजिए उसके बार जो आपके एसंट कर रहे हैं और आपके क्यों टॉब्स के नोटिफिकेशन पैनल में ज आपको देखने को मिल जाती है आइकन मेंजर में आपको कौन-कौन से उपर आइकन चाहिए कि नहीं चाहिए वो सारी चीजे आप यहां से मैनेज कर पाएंगे तो डिस्प्ले में तो यह आप्शन मिलते हैं साउंड और वाइबरेशन में आप जो है पर्फिक्टी सारी ची आपको उन्प्लेस के अंदर आता है नवीगेशन बार में आपको तीन तरीक होन पार मिलते हैं अगर आप उफिस अपर न्विच यह बटन चाहिए तो आप अपको नेंविगेशन ये जचेटर से हैं, इसके पर नविच गयर देहने को मिल जाते हैं तो इस सारी चीजे पर इसमें कुछ इशू है त्री फिंगर स्क्रीन शॉट्ट में ने चैप्चर कर लिया है तो यह चीजें इसमें काम कर रही है आपको बटन से इंगें बेटरी का पैनल कुछ आपको इस तरीकर देखने मिलता है बैटरी अपनोविशन अडिप्टिव बैटरी लास वुचार यह सारी चीजें आप यहां पर जाके चेकाओ कर सचते हैं सिक्योर्टी एंड लॉक्स के मैंने आपको बताई दिया फिंगर पिंगर्पिंट सेंसर परफेक्टली काम कर रहे हैं बट फेस अनलोग इसमें रिजिस्टर नहीं हो पा रहा है और स्मार्ट लॉक के अंदर आपको सब्सक्राइब कर देखने को नहीं मिलता है और साथ चीजें भी आपको दिखा देता हूं नीचे चलके यह देखे वाएंगे आप यूटिलिटीस में यूटिलिटीस में कुछ और आप्शन मिल जाता है क्योंकि आपके फोन के अंदर फिंगर्प्रिंट जो है ऑन डिस्प कि आपके यह सब्क्राइब कर सकते हैं कितनी वार मैसेज़स आए को ड़के अंदर अन्लॉक यह सारी चीजे जो है आप और इसके ने पर यहां सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप इसके फोगल केमरे को यूजे कर देखें फाय में डिसे में ने कुच वीडियो शूट कि ए और यह हमने एक slow motion के अंदर शूट किया था यह जो परफेक्टली इसके इंदर शूट हो रहे थे और यह जिए OS 7 pro जिसके इनदर आपको तीन फायलें दिखने के मिलेंगी बूत इमेज, सिस्टम इमेज और वेंडर इमेज इस फोल्डर को आप अपने फोन के अंदर सेफ करेंगे जब फोन के इंदर सेफ करेंगे उसके बाद आप अपने फोन को पावर के बटन को फोल्ड रखेंगे और कुछी देर में आपका फोन कस्टम TWRP रेकवरी पर बूट करेगा तो यह लिजी हमारा फोन कस्टम TWRP बूट कर चुक है आप वाइप पर जाएंगे एडवांस वाइप डालवी कैस के राया सिस्टम वेंडर डाटा इन सब को अपने करते ना है इंटलन स्टोइज को आप नहीं करेंगे जैसी सारे पार्टिशन वाइप हो जब आप इंस्टॉल पर जाएंगे इंस्टॉल पर जाके आपको यह फोल्डर के निदर जो फाइल ने थी उनको इंस्टॉल करना है यह फाइले आपको दिखेंगे नहीं जब तक य पहले आप system की इसको फ्लेश करेंगे तो उसके लिए system image को ही select करेंगे आप system partition पर ही उस image को flash कर पाएंगे उसके बाद आपने वेंडर फाइल और उसके बाद आपने वेंडर फाइल और उसके बाद बूट फाइल को flash करना है एक लिक करके तो यह दिके system image जुबारी फ्लेश होगी है फिर से इंस्टॉल पर जाएंगे इंस्टॉल इमेज पर टैप करेंगे अब आप जो वेंडर इमे करेंगे उसके बाद रीबूट सिस्टम और उसके बाद जो आपका फोन जो है वन प्लस सेवन प्रों करेंगा आप सारी चीजों को सेट अप करेंगे एक लिंक और दे दिया है मैंने नीचे Google Play Services का क्योंकि इसमें Google Play Store काम नहीं करेंगा जैसे आपका फोन बूट हो जाएगा आपको जो Google Play Services की APK फाइल है उसको इंस्टॉल कर लेना तो आप हमाज लास्ट फाइल है इंस्टॉल इमेज करके बूट के फाइल को सेलेट करेंगे बूट का उप्शन और स्वाइब तो इसमें Google Play Store काम नहीं करेंगा तो मैंने नीचे के APK दे दिया है Google Play Services का उसको आप इ आपका रोम जैस्टॉली आपके Redmi Note 7 Pro के अंदर फ्लैश हो चुका है तो यह देखिए आपके फोन के उपर Oxygen OS OnePlus 7 Pro की जो बूट स्कीन आ चुकी है यानि रोम आपके फोन में फ्लैश हो गया है और आपने परफेक्टली इस रोम को अपने फोन में बूट कर लिया है तो उमी